जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RCB वर्सेज SRH के बीच जो मुकाबला होने वाला है आईपीएल का, उसके Dream11 analysis की। तो आइए देख लेते हैं कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कौन प्लेयर अच्छा खेलता है वेन्यू पे, पिच कैसी है, analysis क्या कहता है, मतलब मैच से जुड़ी सारी जानकारी देखेंगे डिटेल में। लेकिन उससे पहले क्या करना है दोस्तों, वीडियो को कर देना है जल्दी से लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगा, कुछ important GL rotation, most important final pitch report सब मिलेगा कहाँ, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो जाइए टेलीग्राम ऐप पे, ये टेलीग्राम ऐप है, वहां पे किसी भी दोस्त साथी यार को ना मैसेज भेज देना है, क्या at the rate CricInformer, ये जो लिखा हुआ है वो मैसेज भेज देंगे, क्लिकेबल होगा, क्लिक करेंगे डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पहुंचेंगे, ज्वाइन का बटन होगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। नहीं तो डिस्क्रिप्शन के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, ये वीडियो देख रहे हैं ना, उसके नीचे टाइटल होगा, फिर व्यूज, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन, अगर नहीं दिख रहा है व्यूज के आगे मोर लिखा होगा, क्लिक करिएगा दिख जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पाँच सौ रुपये का कमेंट गिव है मोस्ट लाइक का, आपको कमेंट करना है और आ, मतलब फैंटेसी से जुड़ा, मैच से जुड़ा, और जिसका कमेंट सबसे ज़्यादा लाइक किया जाएगा उसको पाँच सौ रुपये मिलेंगे। और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि यहाँ पे आ, आ, आपको वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे आपके फ्री गिवअवे की। पचास हज़ार रुपये का फ्री गिवअवे है और हर मैच में चलता है, कहाँ पे, MyMaster11 app पे। और एक और बात देखिए, इस समय जीएसटी के ज़माने में ना आपको हर जगह एंट्री फीस बढ़ा हुआ मिलेगा थोड़ा सा, तो आप प्रॉफिट में रहने के लिए आपको एक ऐसा ऐप देखना पड़ेगा जहाँ पे ढेर सारे ऑफर्स हों, खासकर डिपॉजिट ऑफर हो, और वो मिलता है MyMaster11 पे। हर वीकेंड आता है एक अच्छा डिपॉजिट ऑफर, छः परसेंट तक का रियल कैश मिल जाता है, प्लस दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड है, दो करोड़ के आसपास ग्रैंड लीग वाला लीडर बोर्ड है, तो मतलब लीडर बोर्ड भी है, फ्री गिवअवे भी है, सब कुछ है। जिसके पास पैसा नहीं है फ्री गिवअवे खेलता जा रहा है, कभी ना कभी जीतेंगे, उससे स्टार्ट करिए जर्नी। और स्किल अगर आपके पास है ना तो आप बीस तीस रुपए से भी अच्छा खासा विनिंग कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड है दो करोड़ का, इसमें भी आप अच्छा खासा इन्वेस्ट करके जीत सकते हैं। जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं अभी भी मर्सिडीज बेंज लेके जा सकते हैं। उसके अलावा ये ग्रैंड लीग वाला है, पच्चीस टीमें बनाई है, जो आपकी बेस्ट टीम है उसका पॉइंट्स एड ऑन होता जाएगा हर मैच में और फिर आप ये जीत सकते हैं। करना क्या है, करना कुछ नहीं है, बस नीचे पिन कमेंट में लिंक है, साइन अप कीजिए और अपनी जर्नी स्टार्ट कीजिए। इसके अलावा ओपिनियन ट्रेडिंग भी यहाँ पे वो भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं Pitch Report की। तो मैच होने वाला राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में, यहाँ पे बाउंड्री जिन्होंने छोटा रखा हुआ है। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये हालिया दिनों में जम के बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक होता है। हाँ, पिछले मैच में जो सीएसके वाला मैच हुआ था ना, वो थोड़ा सा टू पेस ट्रैक था, इसीलिए टीम ने पावर प्ले में ही अटैक करना वहां पे जरूरी समझा, क्योंकि उसके बाद बैटिंग उतना ईजी नहीं था, बॉल थोड़ा टर्न भी ले रहा था, फंस भी रहा था। लेकिन जनरली यहाँ पे जम के रन बनते हैं और 200 के ऊपर आप आराम से स्कोरिंग देख सकते हैं। अगर टू पेस ट्रैक होगा तो हम बताने की कोशिश करेंगे। लास्ट सीजन भी एक टू प्रेस, टू पेस ट्रैक था जिसपे दो मैचेज हुए, दोनों डेढ़ सौ के नीचे, और पिछला मैच भी थोड़ा सा टू पेस था, ठीक है। पिछले मैच में सीएसके ने एक सौ पैंसठ किया, SRH एक सौ छाछठ बनाई, लेकिन उनको भी बनाने में थोड़ा तो टाइम लग गया था, वो भी तब जब पावर प्ले बहुत तगड़ा गया था इनका, ठीक है। पेस को पांच, स्पिन को चार विकेट मिला था। उसके पीछे SRH ने दो सौ सतहत्तर किया, एमआई दो सौ छियालीस, मतलब दो दो सौ रन बने हुए। उसके पीछे एक सौ छियासी, एक सौ बयासी, एक सौ इकहत्तर, इधर देखिए एक सौ चौवालीस, एक सौ सैंतीस, ये टू पेस ट्रैक, फिर बैटिंग फ्रेंडली। तो यहाँ पे जम के रन बनते हैं और आप दो सौ के आसपास आराम से स्कोरिंग की उम्मीद कर सकते हैं। उसके पीछे भी देखिए यही एक टू पेस वाला जो फिर से यूज हुआ था पिछले सीजन, और बाकी ये दो सौ तीन बना हुआ है, तो आपको दिखाई दे रहा होगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, RCB ने दस जीता है, SRH ने तेरह जीता है, लेकिन बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक पे मुझे नहीं लगता है कि SRH की टीम को कोई टक्कर दे पाएगा, ठीक है। SRH बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक पे फेवरेट्स होगी और अगर ये बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक हुआ तो आप मान के चलिए SRH को जीतना चाहिए, क्योंकि भाई ये ऐसा ऐसा अटैक कर रहे हैं ना जितना आप पूरे इतिहास में नहीं देखे होंगे। भाई ये अपने को ही चैलेंज कर रहे हैं, आज दो सौ छाछठ बनाए, कल दो सौ सतहत्तर बनाएंगे, मतलब जैसे इनके कैप्टन ने चैलेंज दे दिया है कि भाई पिचेज नॉर्मली इस बार बैटिंग फ्रेंडली होने वाली है, हमें तीन सौ पार करना है, देखते हैं कब पार करते हैं। और पिछले मैच में तो लग रहा था कि तीन सौ पार हो जाएंगे, लेकिन बीच में क्लस्टर्स में विकेट गिर गए थे, ठीक है। तो मेरे हिसाब से फेवरेट यही रहेंगे। RCB टीम के प्रीव्यू की बात करें तो भाई पता नहीं क्या करती है टीम, समझ में ही नहीं आता। एक मैच जीता हुआ है, सात मैचेज हार चुके हैं और लगभग बाहर है टूर्नामेंट से, और वही अब सम्मान बचाने के लिए खेलना, हम उम्मीद करेंगे सम्मान बच जाए। इनके टीम का तो एक नहीं समझ में आता कि दिनेश कार्तिक जो इनके मोस्ट इन्फॉर्म बल्लेबाज हैं उनका ऐसा यूज करते हैं कि कहिए मत, उनको फिनिशर ही बना के रखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि स्पिनर के अगेंस्ट खेल ही नहीं पाएंगे कार्तिक यार, अच्छा एक दो मैचेज में जिसमें बैटिंग आई अच्छा खेले, पिछले मैच में अगर कार्तिक ऊपर आ जाते तो शायद ये फिर जीत के जाते। तो पता नहीं क्या टीम कर रही है। टीम न्यूज की बात करें, मैक्सवेल अभी भी शायद नहीं खेलते हुए दिखाई देंगे। प्रॉबेबल ट्वेल्व की बात करें तो मैं पिछले मैच के ही Playing11 की उम्मीद कर रहा हूं, लेकिन अगर इनको बॉलिंग बढ़ाना है तो थोड़ा सा ये ऐसा कर सकते हैं, भाई बॉलर्स की इनकी तो पिटाई हो ही रही है, तो क्यों ना लॉकी फर्ग्यूसन की जगह टॉम करन को ट्राई कर लें, बैटिंग डेप्थ मिल जाएगा एक्स्ट्रा। और टॉम करन कई बार अगर कटर्स उनके फंसे वसे ना तो डेथ में विकेट भी लेके जा सकते हैं, और वैसे भी डेथ के गेंदबाज इनके तगड़े पिटाई हो रही है उनकी, तो लाया जा सकता है, देखते हैं। Faf du Plessis, Virat open, Will Jacks, Rajat Patidar, Cam Green, Cameron Green, Dinesh Karthik, Prabhu Desai, Mahipal Lomror, और पिछले मैच में लोमरार, प्रभु देसाई सब डीके के ऊपर आए थे। करण शर्मा, सिराज, फर्ग्यूसन और यश दयाल, ये होना चाहिए इनका प्रॉबेबल ट्वेल्व। डेथ की बात करें तो डेथ इनका श्योर नहीं है, लेकिन सिराज और यश दयाल के चांसेस ज्यादा है। फर्ग्यूसन को डेथ नहीं करवा रहे हैं, ना ही पिछले मैच में करवाया ना ही उसके पीछे करवाया, ठीक है। तो ज्यादा चांसेस सिराज और यश दयाल के हैं। और एक्सपेक्टेड ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो बेसिकली लेफ्ट हैंडर्स देखिए ज़्यादा है नहीं, एक अभिषेक शर्मा है, फिर शाहबाज अहमद आएंगे, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूँ जैक्स उतना ज़्यादा ओवर नहीं करेंगे, तो मैंने जीरो से दो रखा हुआ है, क्या पता शुरुआत में करवा दिया जाए, क्योंकि हेड हैं और सॉरी हेड का नाम मैं भूल गया था, ओपनर्स हैं, लेकिन ओपनर्स इनके छः सात ओवर के बाद ज़्यादा टिकते नहीं है, तो इसीलिए जैक्स से ओवर की मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर पिट टिक गए हेड या अभिषेक शर्मा तो एक दो ओवर ये कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आप करण शर्मा अगर पिटाई नहीं हुई तो तीन से चार, नहीं तो कम भी कर सकते हैं। बाकी पेसर्स से मैं अच्छे खासे ओवर की उम्मीद कर रहा हूँ, इवन ग्रीन से भी, तो चार मेन बॉलर मैं इनको मान रहा हूँ, करण शर्मा जैक्स मिल के शायद पांच ओवर के आसपास करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं फॉफ डुप्लेसिस, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, टेक्निकल बल्लेबाज। शुरुआत उतना अच्छा नहीं हुआ था, लेकिन लास्ट में फॉर्म का अच्छा प्रदर्शन किया। लास्ट मैच में फ्लॉप हुई लेकिन उसके पीछे बढ़िया किया था। बैटिंग ट्रैक पर नॉर्मली अच्छा करते हैं, हिट अच्छे पिक होंगे और आप जीएल में इनको कैप्टन भी कर दीजिएगा, रह रह के बढ़िया इनिंग खेलते रहते हैं। फिर आते हैं विराट कोहली, बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, सिक्सटी थ्री पॉइंट वन सिक्स का एवरेज है और जबरदस्त कंसिस्टेंसी रहती है इनका, मस्ट हैव पिक, आप आराम से कैप्टन भी कर सकते हैं। हेड टू हेड भी अच्छा है, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है और पिछले सीजन यहाँ पे हैदराबाद के अगेंस्ट सेंचुरी भी लगा चुके हैं इसी वेन्यू पे। फिर आते हैं विल जैक्स, जो कि तगड़े हिटर हैं, हालांकि इनका भरोसा नहीं किया जा सकता, लेकिन सामने वाले टीम में गेंदबाज भी उतने तगड़े नहीं है, खासकर स्पिनर्स, क्योंकि स्पिन इनकी थोड़ी कमजोरी है, तो स्पिनर बहुत तगड़े नहीं है, ऊपर से टर्न नहीं होगा तो स्कोर कर सकते हैं, हालांकि भरोसेमंद नहीं है बल्लेबाजी में और बॉलिंग बैकअप भी रहेगा, तो टीम में आपको रखना है। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की रहेगा, एक आध जीएल में चाहे तो रिस्क ले सकते हैं। रजत पाटीदार शुरुआत तो उतना अच्छा नहीं किया था, लेकिन लास्ट के तीन मुकाबलों में दो में हाफ सेंचुरी कर चुके हैं, मतलब फॉर्म में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इनका कंसिस्टेंसी हमेशा डाउटफुल टी ट्वेंटीज में रहता है, तो मैं आपको बोलूंगा उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, लेकिन जो चाहें एज ए ट्रम्प कार्ड इनको जीएल में ट्राई कर लेंगे, रह रह के अच्छा नॉक खेलते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। और टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, शॉट्स हैं इनके पास अच्छे खासे, ठीक है। फिर आते हैं कैमरून ग्रीन, जो कि अच्छे हिटर हैं, हालांकि बैटिंग से सुपर फ्लॉप रहा है ये टूर्नामेंट, और बॉलिंग लेकिन ये तीन ओवर के आसपास करेंगे, उसमें विकेट मिलने के भी चांसेज हैं, लंबे ऊंचे ऊंचे कद के गेंदबाज हैं तो शॉर्ट बॉलों का प्रयोग करेंगे, बाउंसर्स दो हो चुके हैं तो विकेट मिलने के चांसेज इनके थोड़े बढ़ जाते हैं, वो अलग बात है बॉल उतना विकेट नहीं मिला है, लेकिन एक आध विकेट प्लस कभी भी रन बना सकते हैं, इसलिए टीम में रखना है। हाँ, कैप्टन बनाना रिस्की है, लेकिन जीएल में एक आध टीम में कर सकते हैं, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है। फिर आते हैं डीके भाई, इनकी टीम अगर इनको अच्छे से यूज करे तो ये हमेशा रन बनाएंगे, जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है, बेहतरीन बल्लेबाजी किया है, यॉर्कर्स को भी तगड़ा खेलते हैं, मतलब नटराजन के अगेंस्ट भी इनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए, ऊपर से कीपिंग बैकअप है। बस प्रॉब्लम यही है कि टीम इनको कितना मौका देती है, लास्ट के तीन चार ओवर ही बैटिंग मोस्टली आएगी और उस केस में बड़ा स्कोर शायद ना कर पाए, लेकिन ये तीस पैंतीस कभी भी बना के जा सकते हैं, प्लस कीपिंग बैकअप है और जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है एक ठीक ठाक ऑप्शन होंगे आप कवर कर सकते हैं इनको, ठीक है। लेकिन रिस्क इनके साथ यही है कि अगर बैटिंग ज़्यादा नहीं आए तो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, तो रिस्क है, लेकिन फॉर्म वाइज अच्छे पिक होंगे, ठीक है। सुयश प्रभुदेसाई डोमेस्टिक बहुत बढ़िया गया था, लेकिन फिर भी टीम अभी तक नहीं खिला रही थी। पिछले मैच में अच्छा नॉक खेला था, लेकिन हमारे लिए उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। सेम महिपाल लोमरोर, बैटिंग ज़्यादा नहीं आती, आराम से छोड़ सकते हैं। करण शर्मा बहुत ज़्यादा विकेट नहीं मिल पा रहा है, गेंदबाजी भी उस लेवल का रहा नहीं है, और ऊपर से स्पिन के उधर इतने तगड़े हिटर हैं क्लासिन ना कि क्लासिन अगर टिके रह गए तो हो सकता है इनका बॉलिंग के ओवर कभी भी कट जाए, इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। सेम मोहम्मद सिराज शुरुआती ओवर करते हैं, डेथ में भी एक आध ओवर लेके आते हैं, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो ये है कि मूवमेंट जब नहीं मिला है तो इनकी गधों की तरह पिटाई हो रही है, और उसके अलावा डेथ में भी इनको विकेट उतना मिल नहीं पाता क्योंकि स्टंप उतना ज़्यादा टारगेट कर नहीं रहे। तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग में एक बार रिस्क लिया जा सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या कि ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा दोनों अंधाधुन हिटिंग करते हैं, तो उसमें मिस हिट होने के टाइम चांसेज हैं, वो अलग बात है, अभी तक ज़्यादा उन्होंने मिस हिट किया नहीं है पावर प्ले में, ठीक है, लेकिन मिस हिट होने के चांसेज है, तो वहाँ एक आध विकेट और गलती से डेथ में तो आएंगे ही, वहाँ भी एक आध विकेट मिल सकता है। तो फर्स्ट बॉलिंग में एक या दो विकेट लेकर जाएंगे, तो फर्स्ट बॉलिंग में एक ट्रम्प कार्ड ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, लेकिन अच्छे पिक ये तब भी नहीं होते टी ट्वेंटी में, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं Lockie Ferguson, wicket taking nature गेंदबाज हैं, एक या दो विकेट मोस्टली मिलेगा, पिटाई भले हो लेकिन अच्छे गेंदबाज हैं, लगातार शॉर्ट बॉलों का प्रयोग करते हैं, बीच में कटर्स का भी उपयोग करते हैं। बस यही है कि टीम इनको अगर डेथ में रखे ना तो ये कंसिस्टेंटली दो विकेट के आसपास लेके जा सकते हैं। डेथ नहीं कर रहे हैं इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, लेकिन रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि एक या दो विकेट इनको कंसिस्टेंटली मिलता रहता है। यश दयाल थोड़ा सा मूवमेंट के लिए जाने जाते हैं और थोड़ा बहुत कटर्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, पेस भी है, शॉर्ट बॉलों का भी प्रयोग करते हैं। ओवरऑल गधों की तरह पिटाई होगी, लेकिन एक या दो विकेट इनको भी मिलता रहता है, खासकर इनके डेथ में करने के चांसेज हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग में as a trump card risk ले सकते हैं क्योंकि पिछले मैच में डेथ में इनको लाया गया था, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद टीम के preview की। तो preview की क्या बात करें यार, अपना ही ये लेवल सेट करके चल रहे हैं हमें बैटिंग ट्रैक पे 200 के नीचे तो चाहिए ही नहीं, 250 के भी नीचे चाहिए नहीं चाहिए। और पिछले मैच में इतना हिटिंग के बाद अभिषेक शर्मा बोल रहे हैं हमसे कुछ तीन चार बॉलें अच्छे से हिट नहीं हुई। तो ये इस टीम का कॉन्फिडेंस दिखाता है, जज्बा दिखाता है कि भैया वो मॉडर्न डे वाला क्रिकेट गया जब आराम से खेलते हैं, और पुराने डे वाला। अब जो क्रिकेट है ना उसमें आपको बैटिंग ट्रैक है तो आप क्यों नहीं अपना पूरा इरादा दिखाएं कि हम इंटेंट दिखाएं और रन बनाएं। और वो कई लोगों को सीख भी दे रहे हैं भारतीय टीम के। फिर पांच मैचेज जीत चुके हैं सात मुकाबलों में और फिफ्थ रैंक पे हैं। टीम न्यूज की बात करें, जयदेव उनादकट पिछले मैच में ही बाहर हो गए थे शायद, उमरान मलिक ही खेलते हुए शायद दिखाई दे, क्योंकि लेफ्ट हैंडर सामने वाले टीम में ज़्यादा नहीं है, तो वाशिंगटन सुंदर शायद नहीं खेलेंगे। तो प्रॉबेबल ट्वेल्व जो है Travis Head, Abhishek Sharma, Markram, Klaasen. अगर ओपनिंग पार्टनरशिप बहुत तगड़ा हो गया तो क्लासिन वन डाउन भी आ जाएंगे, ठीक है। फिर Nitish Reddy, Shahbaz Ahmed, Abdul Samad, Pat Cummins, Bhuvi, Unadkat, Umran Malik में कोई एक, मार्कंडे और नटराजन, ये होना चाहिए probable twelve. Death नटराजन को और भुवी को करना चाहिए, ठीक है। कभी कभी कमिंस भी कर जाते हैं लेकिन किया नहीं है। एक्सपेक्टेड ओवर्स की बात करें तो चार तीन पेसर जो हैं भुवी, पैट कमिंस, नटराजन, ये तीनों चार करेंगे। मयंक मार्कंडे पिछले मैच में जीत का सबसे बड़े, अगर जीत में हाथ था गेंदबाजी में ना, क्योंकि ये लोग मुकाबला हार रहे थे, तो दो विकेट इंपॉर्टेंट मार्कंडे ने दिलाए जो जिन्होंने हिटिंग किया। लेकिन भाई टीम का अलग ही वो है, आउट कर दिया तो फिर इनको हटा दिया गया कि लेफ्ट हैंडर आ गए, हम आपसे बॉलिंग नहीं कराएंगे। तो ये बड़ा रिस्क है मयंक मार्कंडे का कि विकेट लेने के बाद भी खासकर सेकंड बॉलिंग में इनके ओवर कट सकते हैं, ठीक है। उमरान मलिक, जयदेव उनादकट ये दो से चार, शाहबाज अहमद जीरो से दो, उसके अलावा नीतीश कुमार रेड्डी, अगर पिटाई हो रही है स्पिनर की या किसी की तो नीतीश कुमार रेड्डी कुछ ओवर कर जाएंगे। अभिषेक शर्मा मोस्ट प्रॉब्ली पहला ओवर करेंगे डुप्लेसिस और कोहली के अगेंस्ट, क्योंकि कभी कभी वो लोग लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पे विकेट दे देते हैं। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, डेथ का हमने देख ही लिया। चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं ट्रेविस हेड, दाग दी फायर वाले स्टाइल में बैटिंग करते हैं, जम के हिटिंग जब तक रहेंगे जोन में आई बॉल मारेंगे, आउट हो जाए भले, रिस्क रहता है, लेकिन इनका गेम ऐसा नहीं कि भाजने वाले पे रहता है, इनको पूरा कॉन्फिडेंस रहता है। हाँ, थोड़ा मूवमेंट वूवमेंट हुआ तो विकेट फेंकने के चांसेज हैं, थोड़ा टर्न हुआ तो स्पिनर्स के अगेंस्ट विकेट फेंक देंगे, लेकिन ये यार तीन ओवर भी खेल गए ना तो चालीस पचास पॉइंट गारंटी है देके जाएंगे, इसीलिए मस्ट हैव पिक रहेंगे स्ट्राइक पे। हेड टू हेड शतक लगाया था लास्ट मीटिंग में, वेन्यू पे 41 का एवरेज है, मस्ट हैव पिक रहेंगे, आप चाहें तो कैप्टनसी ऑप्शन में भी रख सकते हैं, बेहतरीन फॉर्म चल रहा है। फिर आते हैं अभिषेक शर्मा, ये भाई बोल रहे हैं आप दाग दी फायर तो मैं दाग दी रॉकेट, रॉकेट लॉन्च करूंगा। हाँ, थोड़ा सा दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि ये उतना कंसिस्टेंसी नहीं दिखा पाए, लेकिन 20 से 35 के आसपास हर मैच में इन्होंने स्कोर किया हुआ है, ठीक है। और एक बात और बताता हूं, इनका 20 और दूसरों के 20 में अंतर क्या है, दूसरों के 20 में आपको मुश्किल से 21-22 पॉइंट मिलेंगे क्योंकि एक दो चौके रहेंगे, लेकिन इनके 20 में शायद हो सकते हैं तीन छक्के हों, स्ट्राइक रेट बोनस का 6 पॉइंट और तीन छक्के का 6 पॉइंट, ठीक है, तो 12 पॉइंट और, मतलब ये 32-35 पॉइंट तो नॉर्मली 20 रन बनाने में आपको दे के जाएंगे, तो ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस है, तो इसीलिए ये भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे और जनरली 40 पॉइंट के आसपास दे ही जाते हैं अपने स्ट्राइक रेट बोनस के कारण, ठीक है, इसीलिए अच्छे पिक होंगे। हाँ, रिस्क टेकर ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं क्योंकि जिस अंधाधुन स्टाइल में ये हिटिंग कर रहे हैं ना उसमें विकेट फेंकने के भी चांसेज रहेंगे और बड़ी पारियां उतनी नहीं आई हैं, लेकिन इनका तीस चौंतीस भी आपको अच्छा खासा पॉइंट देगा, ये ध्यान दीजिएगा। तो ठीक ठाक ही ऑप्शन रहेंगे क्योंकि उधर के गेंदबाज भी कुछ खास फॉर्म में नहीं है। अगर आता है मूवमेंट वूवमेंट है शुरुआती ओवर में तो अभिषेक शर्मा को ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है। फिर आते हैं एडन मार्करम, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, एक साइड से एंकर के लिए जाने जाते हैं और बेसिकली टीम में इनका रोल एंकर वाले ही हैं क्योंकि सब तो हिटर ही हैं। मस्ट हैव पिक रहेंगे, लगातार आपको तीस पैंतीस तो बनाई के दे ही जा सकते हैं, बढ़िया बल्लेबाज हैं, अच्छे पिक होंगे। फिर आते हैं हेनरी क्लासेन, भाई ये भी अलग लेवल का क्रिकेट खेल रहे हैं, दो सौ के आसपास स्ट्राइक रेट, तिरपन दशमलव छः का एवरेज, कीपिंग बैकअप अलग से, मतलब अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन भी रहेंगे। मस्ट हैव पिक इस समय वर्ल्ड के one of the top T twenty players में से एक। फिर आते हैं कुमार नितेश रेड्डी, बहुत ज्यादा इंप्रेस किया है, लेकिन इनके साथ दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि इन्होंने जब जब बल्ले से किया है, गेंदबाजी से भी पॉइंट दिया है, लेकिन कभी कभी इनको बैटिंग नहीं मिलेगी। अगर इनका टॉप थ्री चार अच्छे से टिक गया ना तो फिर ऊपर हिटर प्रमोट हो जाएंगे, तो ये दिक्कत है इनके साथ। और दूसरा बॉलिंग का कोई सिक्योरिटी नहीं है, तो स्मॉल लीग में बहुत रिस्की पिक होंगे, लेकिन as a trump card grand league में ट्राई कर लीजिएगा अगर इनका ऊपर का विकेट जल्दी गिरा, क्योंकि जिस हिटिंग मोड में रहते हैं हो सकता है बारहवें तेरहवें ओवर में इनकी बैटिंग आ जाए, तो टेक्निक है इनके पास, रन बना सकते हैं, प्लस गेंदबाजी भी मिल सकती है, तो इसलिए जीएल में एक अच्छे ट्रम्प कार्ड ऑप्शन होंगे। शाहबाज अहमद इंप्रेस किया है बल्लेबाजी से, तिरालीस के एवरेज से रन किया, स्ट्राइक रेट देखिए एक सौ इकसठ, और बॉलिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए उतने अच्छे पिक नहीं होंगे क्योंकि बॉलिंग का भी इनका भी सिक्योरिटी नहीं रहता, प्लस बैटिंग में कब आएगी वो भी सिक्योरिटी नहीं रहती, तो एकाध जीएल में लेकिन रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि डुअल रोल रहता है कभी कभी, ठीक है। अब्दुल समद बहुत ही तगड़े हिटर और लाजवाब हिटिंग किया है और रह रह के इंप्रेस किया है। पिछले मैच में भी इन्हीं के इनिंग ने काम किया था, दस बॉलों पर सैंतीस रन बना दिए थे, ठीक है, लेकिन हमारे लिए उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, बैटिंग ज़्यादा नहीं आएगा। पैट कमिंस एक या दो विकेट नॉर्मली लेके जाएंगे, मिडिल ओवर्स में आ रहे हैं, कटर्स का तगड़ा प्रयोग कर रहे हैं और काफ़ी इंप्रेसिव रहे हैं, कई मैचों में टीम के अनसंग हीरो रहे हैं। कैप्टनसी से तो अपना काम कर ही दिया है, प्लस बॉलिंग से भी अपना काम कर रहे हैं, मस्ट हैव पिक रहेंगे। फिर आते हैं भूवी, कुछ खास नहीं कर पाए हैं, हालांकि रह रह के इकोनॉमिकल स्पेल आता है और सबसे बड़ी बात विकेट टेकर उतने नहीं है, इसीलिए स्मॉल लीग में उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। फर्स्ट बॉलिंग में कुछ लोग रिस्क लेना चाहें ले सकते हैं, लेकिन मैं सामने फॉफ डुप्लेसिस और विराट कोहली को देख रहा हूं, तो शुरुआत में शायद विकेट इनको मिले ना, तो फिर डेथ में एकाकी लेंगे, इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, ठीक है। फिर आते हैं उमरान मलिक, भाई ये पहले तो लाइन लेंथ उतना अच्छा नहीं होता, पेस सेंसेशन है 155 के पास लगातार गेंदबाजी करेंगे, लेकिन दिक्कत यही है लाइन लेंथ काफ़ी गंदा होता है और कई बार पिटाई होता है, ओवर कट जाते हैं, तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। लेकिन ये कभी कभी ना चार पांच मैचों में एक मैच ऐसा आएगा कि दो तीन विकेट ले लें, तो एक आध जीएल में रिस्क लिया जा सकता है। जयदेव उनादकट कुछ खास उतना गेंदबाजी किया नहीं है, पिटाई हुआ है हर मैच में और विकेट उतना मिला नहीं है। हाँ, मैच फंसने के कारण एक दो मैचों में विकेट जरूर ले लिया, लेकिन बहुत अच्छे पिक नहीं रहते हैं, आराम से छोड़ सकते हैं। कटर्स का ही हालिया दिनों में ज़्यादा प्रयोग किया। मयंक मार्कंडे, भाई ये हमारे लिए खासकर एसआरएच जिस हिसाब से खेल रहा है ना, सेकंड बॉलिंग में हमेशा इनको बंडल्स में विकेट मिलेगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि एसआरएच भरोसा ही उतना नहीं कर रहा है। पिछले मैच में पिटाई हुआ भाई, सबकी पिटाई हुआ, दिल्ली का ट्रैक था, लेकिन दो ओवर में छब्बीस रन दिए, दो विकेट ले लिए थे। अगर ये जिस उस समय ऐसा स्थिति था ना कि अगर ये चार ओवर करते तो कम से कम चार विकेट तो कंफर्म था, पांच भी लेके जा सकते थे, क्योंकि इनको अंधाधुन हिटिंग करने जाते और उसमें फंसते। तो सेकेंड बॉलिंग में ये बहुत अच्छे पिक है, लेकिन प्रॉब्लम यहां पे ये है कि भैया इनको बॉलिंग कभी भी कट किया जा सकता है इनका, और यही सबसे बड़ा रिस्क है, तो इसीलिए थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन हो जाते हैं। लेकिन सेकेंड बॉलिंग में जो भी रिस्क लेना चाहते हैं इन पर रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स नहीं है। पिछले मैच में लेफ्ट हैंडर के कारण अगर उन्होंने कट किया, लेकिन वहां पे स्टम्प्स भी थे, तो लेफ्ट हैंडर्स मुझे रीजन नहीं नजर आ रहा है क्यों कट किया, पता नहीं कि पिटाई हो गया कट कर दिया, अब जो भी हो। तो रिस्क तो रहेगा, लेकिन सेकंड बॉलिंग में एक बेहतरीन ट्रंप कार्ड पे किए रहेंगे, ठीक है। फिर आते हैं टी और हाँ टू पेस वाला ट्रैक यूज हुआ तो ये दोनों इनिंग में ठीक ठाक ऑप्शन हो जाएंगे। फिर आते हैं टी नटराजन, बहुत ही शानदार गेंदबाज, बढ़िया गेंदबाजी किया, लेफ्ट आर्म पेसर है और इनके पास सब कुछ है। शुरुआती ओवर में थोड़ा मूवमेंट प्लस डेथ में यॉर्कर्स का प्रयोग, कटर्स का प्रयोग, ओवरऑल अच्छे गेंदबाज हैं, लेकिन नॉर्मली फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा विकेट मिलता है। सेकंड बॉलिंग में जैसे एक तरफा इनकी टीम जीत रही है ना, तो उसमें कभी कभार ज़्यादा विकेट मिल जाता है, नहीं तो सेकंड बॉलिंग में इनको नॉर्मली ना एक आध विकेट ही मिलता है, क्योंकि ये रन बचाने के लिए जाते हैं। पिछले मैच में जैसे एक तरफा इनकी टीम जीत रही थी तो लास्ट में इनको चार विकेट मिल गया, ठीक है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा। सेकंड बॉलिंग में ये मोस्ट ऑफ द टाइम एक आध विकेट, कभी कभार दो विकेट। फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा अच्छे पिक रहते हैं, सेकंड बॉलिंग में थोड़ा एवरेज, लेकिन एसआरएच भाई जम के रन बना रही है तो वो पॉसिबिलिटी भी है कि सेकंड बॉलिंग में भी दो तीन विकेट ले जाएं। तो फर्स्ट बॉलिंग में must have pick, second bowling में रिस्क लिया जा सकता है, लेकिन बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, ये ध्यान दीजिएगा। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मैचअप्स की बात करें, डीके खुशी के अगेंस्ट ज्यादा स्ट्रगल नहीं करते, नटराजन की अच्छी पिटाई करते हैं, भुवी की अच्छी खासी पिटाई करते हैं, ठीक है। और मतलब डेथ में इनकी बैटिंग आएगी ना तो हिटिंग अच्छा करते हैं। और मैंने यॉर्कर वाला पॉइंट इसीलिए बताया क्योंकि ये दोनों ही यॉर्कर के लिए जाने जाते हैं और यॉर्कर बड़ा तगड़ा डीके खेलते हैं, खोद के निकाल देते हैं। विराट की बात करें तो इनका स्ट्रगल भी कुछ खास नहीं है, लेकिन वो भी ने इनको आउट किया है, लेकिन वो भी तब जब मूवमेंट थोड़ा रहे, चार बार आउट किया हुआ है, लेकिन तीस के ऊपर एवरेज है। फॉप की बात करें तो ज़्यादा स्ट्रगल नहीं है, लेकिन कमिंस ने टी ट्वेंटी में कमिंस ने कमिंस को अच्छा हिट किया हुआ है, लेकिन वनडे में कमिंस ने इनको परेशान किया हुआ है। रजत पाटीदार ज़्यादा खेला नहीं हुआ है। Will Jacks Jansen के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, लेकिन यानसिन खेलेंगे नहीं। कैमरून ग्रीन इन्होंने भी ज़्यादा नहीं खेला हुआ है। क्लासिन की बात करें, सिराज के अगेंस्ट थोड़ा परेशान हुए हैं, लेकिन ये वाले सिराज जैसे हैं ना, उनकी गधों की तरह कुटाई कर सकते हैं। ट्रेविस हेड ये किस कब किसको विकेट दे दें पता नहीं, लेकिन जब तक रहते हैं कुटाई करते हैं। सिराज ने इनको भी दो बार आउट किया है। अभिषेक शर्मा ये भी किसी को शुरुआती ओवर में विकेट दे सकते हैं, फिक्स नहीं रहता। मार्करम इनका स्ट्रगल थोड़ा सा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट होता है, वो क्वालिटी उधर है नहीं। लेकिन डीके की बात करें, किसकी बॉलिंग स्टाइल के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, तो ये एक यूनिवर्सल इनका स्ट्रगल है कि अच्छे लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट कभी कभी फंसते हैं, मतलब मयंक मार्कंडे को इनके लिए बचा के रखा जा सकता है, लेकिन वैसा एसआरएच कर नहीं रही है। एक्स्ट्रा पेस के अगेंस्ट भी तेईस दशमलव आठ का एवरेज है। विराट की बात करें, लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर्स के अगेंस्ट थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब रहता है। Faf du Plessis left arm extra pace और ऑफ ब्रेक, इनके अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं। आगे चलते हैं, Rajat Patidar left arm medium pace, leg spin और मीडियम पेस, ये इनकी कमजोरी है थोड़ा। Will Jacks extra pace के अगेंस्ट ये स्ट्रगल करते हैं। कैमरून ग्रीन की बात करें, extra pace, medium pace, off break, इनके अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल रहा है। क्लासिन ये स्ट्रगल नहीं करते, ये भले आ गया है मैचअप, उनके अगेंस्ट आउट हो गए हैं कुछ में, लेकिन स्ट्रगल नहीं करते, सबकी कुटाई करते हैं। ट्रेविस हेड की बात करें, ये किसी को विकेट फेंक दे, लेकिन एक स्ट्रगल इनका है लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट, ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट, दोनों के अगेंस्ट इनका स्ट्रगल तगड़ा है। Extra pace, left arm medium pace फिर भी ठीक ठाक खेला है, लेकिन इन दोनों के अगेंस्ट तगड़ा है। इवन जब क्वालिटी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होना तब भी स्ट्रगल करते हैं, लेकिन उधर वैसा कोई है ही नहीं। स्पिन के अगेंस्ट बेसिकली ये थोड़ा स्ट्रगल करते हैं। अभिषेक शर्मा की बात करें, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट और लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट मैच मतलब डेटा बताता है कि स्ट्रगल किया है, लेकिन क्या है ना, ये समझ जाते हैं हाथों से, स्पिन की गधों की तरह कुटाई कर रहे हैं, लेकिन उसी में विकेट फेंक देते हैं। जैसे कुलदीप के अगेंस्ट एकदम ईगो पे आ गया तो मैं मारूंगा, तो दो तीन छक्के मारे, लेकिन कुलदीप ने फिर आउट कर दिया, तो वो रिस्क रहेगा इनके साथ। स्पिन लेकिन अच्छा खेलते हैं, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
अब्दुल समद ये लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट विकेट फेंके हुए हैं ज़्यादा। मार्करम लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ये इनका कमजोरी है, उधर कोई है नहीं। मीडियम पेसर्स के अगेंस्ट भी थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में क्लासिन और डीके, ये दोनों ही अच्छे ऑप्शन होंगे, दोनों को मैंने कवर किया हुआ है, ठीक है। डीके थोड़ा सा रिस्क है उनके साथ, वो फैक्टर हम देख चुके हैं, तो देख लीजिएगा आप रिस्क लेना चाहते हैं कि नहीं। Batting season Virat, Faf, Travis Head, Abhishek Sharma, चारों को मैंने कवर किया है। यहाँ पे एक ट्रम्प कार्ड आपके लिए पाटीदार हो सकते हैं, फॉर्म अच्छा चल रहा है आ, लेकिन कंसिस्टेंसी में थोड़ी कमी रहती है। ऑलराउंडर्स में मार्करम, जैक्स और ग्रीन सब अच्छे पिक हैं। बॉलिंग सेक्शन में कमिंस और नटराजन को मैंने लिया हुआ है। फर्ग्यूसन एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, बस यही है कि डेथ नहीं कर रहे हैं तो मोस्टली शायद एक या दो विकेट ही लें। और नीचे आपके पास यश दयाल फास्ट बॉलिंग में ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये थे मेरी टीम। मैं मयंक मार्कंडे को बेसिकली सेकंड बॉलिंग में नटराजन के ऊपर प्रीफर करूंगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यही है कि ओवर्स कभी भी कट सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मेरी टीम ये है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, क्लासेन को मैंने कैप्टन किया है, विराट को वीसी आप रिवर्स भी कर सकते हैं, हेड भी अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन है, फॉफ डुप्लेसिस पे भी रिस्क लिया जा सकता है, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, फाइनल टीम आपको वहीं पे मिलेगा, तो उससे जरूर जुड़ जाना है। और फैंटेसी में देखिए फायदे में रहना है तो मास्टर इलेवन पर साइन अप कर लीजिएगा। ढेर सारे फ्री गिववेज और ऑफर्स वहाँ पे मिलते रहते हैं और वहाँ पे आपके इन्वेस्टमेंट की देखिए असली वैल्यू मिलेगी, तो इसलिए वहाँ भी साइन अप कर लीजिएगा, उसका भी लिंक नीचे मिलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।